मुझा आप ये वाल वाल में आप ये ये वाल ये वाल ये कासे हैं आप सब लोग उमीद करते हूं किया अप सब लोग खेरियास से ओंगे आज की वीडियो एक रिव्यू बेस्ट वीडियो है और हम करने जा रहे हैं यह सोप का रिव्यू के जो के बहुत ही अच्छा सोप है और इसके बारे भी शायद कुछ लोगों को मालूम हो और कुछ को ना हो तो यह सोप का कोई इस तरह की पैकेजिंग में है इसका है हनी एंड पोपाया सोप और बहुत ही फुबसुरत पैकेजिंग में है और इसको अगर ऑपन करें तो प्र फिर अगेन एक और पैकिंग इसकी आती है जो के इसके अंदर यह होता है और इसको हम निकालकि आपको बिताते हैं जाये थूर इसका अगध निकुत है अगर झेले हैं झेले उज More in poÎ dat या mamma, शोरी बques्षी कि भीशा दीज़ी, वीज़ी किहीं, भीच ही महीना क।्स्या प्रूस्स जाह की बहुत जाओ झाहिमी, जाओ झाहिमी हों origin झाहिमी जाहिमी जाहिए ज़ाओ direct किहीं हॉं आट्रैक टीज़ी और आम चेंटे रिंकल निए लिया ही कि और फिर्ट्डेल रिमूवे ब्रेक हेडरों लिया जाए rapid और में के इस का इस्ती है अब आपिस भाश के अपर मेकप के लड़िए, जिस अए खेश को तरह है और कि स्किन पोड़ प्राइ अगर आप की洗ाट filters या कोई भी आप साबन यूज़ करते हैं या कोई भी चीज़ यूज़ करते हैं तो जस्ट फेस वाश करके आप सोगे ना आपको फेस वाश करने के पाद आपके अपने स्किन की क्लीजिंग जरूर करनी होती है और या कोई मॉस्चराइजिंग क्रीम लगा के आप सोगे या अपने फेज की ख्लिंजिंग करें, फेज बाद आपके पॉर्ज उपन हो जाते हैं तो उसके लिए आप अपने सकीन के लिए और तोनर जड़ूर्ट करें, क्यों के तोनर आपके पॉर्जिंग को क्लोस करने में मदद करता है तो आपने कोई भी सोप यही वाला सोप भी अगर यूज़ कर रहे हैं तो रात को सोने से पहले आपने सोप से मूँ दो लिया और उसके बाद अपने अच्छे से पेस की क्लिंजिंग करके टिश्यू से साफ करके आपने उसको टोनर लगा के थोड़ी तर बाद आपने अपनी आप लोग मॉस्चिराइजर नहीं यूज़ करते तो आपने जब भी पानी से कॉंटेक्ट करना है जैसे वाश करना है आपने जरूर अपनी स्कीन को और कोई भी आप फेस वाश यूज़ करते हैं तो आप बहुत दिन में दो तीन दफाह ना यूज़ करें दो से ज्यादा अगर दफाह ना यूज़ करें आप एक सुबह जरूर अपना फेस वाश करें और एक आप रात को सोने से पहले बहुत ज्यादा ही अगर आप अपना फेस वाश करेंगे तो उससे आपकी स्कीन खराब हो सकती है आपकी स्कीन से जो आयल होता है जो आपकी स्कीन को शायन दे की आपने बो करनी एपने यह सोबड़ं करना यह वड़ु हो ऑप हर्라 का समस्टराइजर करना है और संब्लृग आपने जब नम ओगद आप घरर के के अंदर हो या बाहिर हो आप ने सन ब्लॉक जरूर लगाना है लेकिन सन ब्लॉक में जो SPF जो होता है उसका वो 42,50 के अंदर होना चाहिए इससर ज्यादा नहीं होना चाहिए जहां तक इसकी प्राइस का तहलुक है तो प्राइस इसकी मैंने इसको SPF स्टोर से लिया था कि बन 350 या 400 की रेंज में लेकिन जब मैंने बाद में दराज में देखा तो यह 190 में 250 में 300 तक भी मिल रहा है लेकिन मुझे नहीं पता कि दराज वर्ला जो है वो उसका वो औरिजिनल है के नहीं है लेकिन यह जो है 350 400 की रेंज में आपको मिल जाएगा किसी अच्छे स्टोर से और कीमत भी इसकी थोड़ी सी मुझे ज्यादा लगी थी लेकिन यह कि मुझे यह अच्छा लगा कीमत त अगर आप अकेले यूज कर रहे हो तो यह साफ़ नापका एक माँ एजी लिए आपको यूज हो सकता है और यह आप इसको देख लीजिएगा यह वाइसी कंपनी का है आप इसको देखके लीजिएगा यह मैं अपको बताती हूं यह देखें इस पे यह लिखा हुए वाइ मुझे अमीद है कि मेरी वीडियो आपके लिए यूसफुल होगी और इस वीडियो से अगर आपको कोई फाइदा होता है तो मुझे बहुत जादा खुशी होगी आप मेरी इस बताएवे तरीके को जरूर आजमाएं आपको बहुत अच्छा लगेगा और अगर आपको इसस सेक्शन में जरूर बताएं अगर आप लोग ने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को दुबाएं ताके मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बरवक्त पहुंच जाए और मे कुषए और मेरे चैनल